पिता को सम्मान देने के लिए दुनिया भर में हर साल फादस्डे को काफे धुमधाम के साथ मनाया जाता है कुछ देश इस दिन को जून महीने के तीसरे रविवार को मनाते हैं जबकि बहुत देशों में ये दिन अलग-अलग तारिकों में मनाया जाता है हर साल जून की महीने में तीसरे रविवार को फादस्डे के तौर पर मनाया जाता है। ये दिन पिता को समर्पित होता है। पहले सिर्फ विदेशों में ही इस दिन को मनाया जाता था। लेकिन अब भारत में भी लोग इस दिन को काफे अच्छे से सेलिवरेट करते हैं। बुश्चय अर्पृत भादस्डे को मना जाता है। माना जाता है सबसे पहले पश्चम वर्जीनया के फेयर मौन्ट में निस जून 1910 को मनाया गया था। कई महीने पहले 6 दिसंबर 1907 को मोनो गा पश्चिम वर्जीनया में एक खान दुरगटना में मारे गये थे 2010 में 210 पिताओं के समान में इस विजेज दिवस का आयोजन लग्रेस गोल्डन क्लेट ने किया था वहीं इससे जुड़ी एक और कहानी के मुताविक फादस्डे मनाने के पीछे के स्टोरी अमेरिकी इग्रेयुदिके दिगज विलियम जैक्शन स्मार्ट की बेटी सोनोरवा से जुड़ी है वासिंटन के स्पोकिन में रहनी वाले सोनोरा की मा की छटे बच्चे को जनम देती समय मौत हो गई थी सोनोरा ने अपने छोटे भायों को अपने पिता के साथ मिल कर बाला सोनोरा की पिता जिस प्रकार सभी बच्चों के देख भाल करती थे उसे देखते हुए सोनोरा अपने पिता को सम्मान देना चाहते थे सोनोरवा ने spoken ministerial alliance से संपर्क किया और उनसे अपने पिता के जनम दिन को 5 जून को दुनिया भर के पिताओं को सम्मानित करने के लिए Father's Day के रूप में मानिता देने के लिए कहा और तब ही से Father's Day हर जून के तीसरे संडे को मनाया जाने लगा वैसे क्या आप भी अपने पिता से इतना प्यार करते हैं कि आप भी अपने पिता के लिए एक खास दिन का चैन करना चाहेंगे अगर आप भी अपने पिता से बहुत प्यार करते हैं और आपके लिए भी आपके पिता आपके जिन्दगी के हीरो है तो इस वीडियो पे I love my father and happy father's day कमेंट करके जरूर लिखे और इस वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें Thanks for watching Karara News Day and Night झाल